हाइ फ्रेंड्स मैं गौतंम आज आपको बताओंगा कैसे आप Adobe pagemaker के अंदर क्ली पार्ट कैसे लाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पद्दे़ स्टार्ट में जाएंगे स्टार्ट में इस क्लिक किए फिर program पाइडोबी पेजमेकर क्लिक करें हिए डोबी पेजमेकर फिर के तो माइअ थैंप्लेट अक्रण निए बंद निक चेसे आते देंट पाइज लेए जाए नियु नियु पड़ा पेपर साइज चूश्ज करें गल्ने करने के बाद अगर को एक क्ली पाट कैसे आएगा देख़िए सबसे पदल एडिट में जाएंगे यह है तूल क्लिक करेंगे सबसे पदल एडिट में find इंसर्ट ऑब्rences उसके बाद ऑब्सक्ट टाइप के अंदर यहां create new रहना चाहिए create new highlighter होना चाहिए उसके बाद object time में जाएंगे यहाँ पर choose करेंगे Microsoft Word picture Microsoft Word documents है Microsoft Word picture क्लिक करेंगे OK क्लिक करते के साथ यह देखिए मेरा picture in Microsoft Word का window खुल गया खुलने के बाद यह यहाँ पर यह sign है यहाँ आप सिंबॉल आपको दिखाए दे रहा क्लिक करेंगे क्लिक करते के साथ को जो भी हमको पसंद है उस पर क्लिक करेंगे सब्सक्राइब मुझे यह लाइन का तस्बीर पसंद है क्लिक किये यह बगल में यह सिंबॉल है इसका मतलब बहुत है इंसर्ट क्लिप इस पर क्लिक कर देंगे ये Microsoft Word का window ये भी click कर देंगे close कर देंगे ये देखिए ये मेरा clip art आ गया फिर से मैं दिखाता हूँ आपको edit में जाएंगे, edit में जाने के बाद insert object में जाने के बाद क्या करेंगे Microsoft clip gallery पर click नहीं करके हम क्या करेंगे Microsoft Word picture Microsoft Word picture ओके click करने के बाद ये मेरा Microsoft Word picture का window खुल गया ये clip art है insert clip art पर click करेंगे click करते के साथ ये मेरा clip art आप देख सकते हैं ये clip arts है इस पर जो आपको पसंद है suppose मुझे एक काटून के अंदर ये काटून पसंद है इस पर click करेंगे इसके बगल में ये जो symbol है इस पर click करेंगे ये आ गया close कर देंगे इस जो area आपको दिखाए देगा अगर ये clip art इसके अंदर आता है तो that means इसका मतलब होता है कि आप आप के page के अंदर आप ये clip art चला गया है अब क्या करेंगा Microsoft Word का ये जो window है इसको close कर देंगे ये आ गया मेरा clip art तो मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा थैंक यू फॉर वाचिंग अब इसको close कर देते हैं नो